नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे न्यूज़ यूट्यूब चैनल में। आज की इस वीडियो में आपका डीए एरियर पर हाई कोर्ट का फैसला। जी हाँ दोस्तों, आप बिल्कुल सही सुन रहे हैं, लेटेस्ट अपडेट निकल कर सामने आ रही है। हम आपको इस वीडियो के माध्यम से बताएँगे कब आपके खाते में एरियर का पैसा आएगा। तो जुड़े रहिए दोस्तों हमारे साथ इस वीडियो के लास्ट तक। अगर आपने हमारे चैनल पर फर्स्ट टाइम विजिट किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करना न भूलें और साथ ही साथ बेल आइकन को भी जरूर दबाएं। जो भी गवर्नमेंट एम्प्लॉयज और पेंशनर से संबंधित न्यूज आती है उसका नोटिफिकेशन आपके पास तुरंत पहुंच के। तो आइए दोस्तों, बिना किसी देरी के हम वीडियो को स्टार्ट करते हैं। कर्मचारियों के लिए अच्छी खबर, डीए एरियर के भुगतान पर हाई कोर्ट का बड़ा फैसला, 23 जून तक खाते में आएगी राशि। जी हाँ दोस्तों, लेटेस्ट अपडेट निकलकर सामने आ रही है। हम बात कर रहे हैं हाई कोर्ट से जो कर्मचारियों के हित में जो बड़ा फैसला लिया गया है, जल्द ही अब कर्मचारियों को डीए एरियर का भुगतान किया जाएगा। दरअसल कई महीनों से कर्मचारी का डीए एरियर अटका हुआ है। इसको लेकर अब हाई कोर्ट में कर्मचारी को संचित महंगाई भत्ते में 20% का भुगतान के आदेश वो दिए गए हैं। वहीं कर्मचारी को यह भुगतान 23 जून तक किया जाएगा। इसका लाभ है दोस्तों वो हजारों कर्मचारी को मिलेगा। कलकत्ता उच्च न्यायालय ने दो राज्य संचालित बिजली कंपनी और W B S E T C L और दोस्तों इसमें बताया जा रहा है कि W B S E D C L को 23 जून को, यानी कि दोस्तों इन जो कम बताया जा रहा है कि जो 23 जून तक कर्मचारी को संचित महंगाई भत्ते का कम से कम 20% का भुगतान करने का निर्देश है वो दे दिया गया है। न्यायमूर्ति राजशेखर महंता ने शुक्रवार को अपने आदेश में राज्य की बिजली कंपनियों के सीएमडी और दो महाप्रबंधकों के भत्ते और वेतन जारी करने के लिए 20% भुगतान को सशर्त बना दिया है। अदालत ने आदेश दिया कि उपरोक्त भुगतान के बाद ही पश्चिम बंगाल राज्य विद्युत वितरण कंपनी लिमिटेड और पश्चिम बंगाल राज्य विद्युत परिषद जो कंपनी लिमिटेड के सीएमडी और दो महाप्रबंधकों के वेतन और भत्ते इस अदालत की छुट्टी के बाद 24 जून 2022 को किए जाएंगे। Paschim Bengal state electricity board engineers association ने पहले एक के जो अदालती आदेश का उल्लंघन करने के लिए अधिकारियों के खिलाफ अवमानना याचिका दायर की थी। W B S E T C L के एम डी शांतनु बसु और जो निर्देशक है श्यामा रॉय चौधरी शुक्रवार को कथित अवमानना के रूप में अदालत में थे।
दोस्तों एचए ने कहा है कि 36 किस्तों में डीए का भुगतान करने के लिए अवमानन के वकील द्वारा प्रार्थना को ठुकरा दिया गया। अदालत ने इसके बजाय दोनों कंपनियों को कम से कम पाँच लेकिन आठ से अधिक किस्तों के भुगतान का जो डीए का भुगतान है उसके करने का निर्देश दिया है। न्यायमूर्ति मंथा ने एक बार में बकाया भुगतान करने की उसकी अक्षमता की जांच करने के लिए कंपनी के वर्तमान और पूर्व वित्तीय रिकॉर्ड की मांग की। इसे 24 जून की सुनवाई से पहले जमा किया जाएगा। ये थी दोस्तों आज की हमारी लेटेस्ट अपडेट। I hope आपको वीडियो अच्छी लगी होगी। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक जरूर करें और सब्सक्राइब करें। तो मिलेंगे जल्द ही बड़ी अपडेट के साथ। तब तक के लिए आप सभी को जय हिंद, जय जवान, जय किसान।